हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे Photoshop में hue and saturation tool का यूज कैसे किया जाता है। Basically hue and saturation tool colour balancing के लिए होता है। जो भी background हम क्रिएट करते हैं या कोई इमेज ओपन करते हैं Photoshop में, तो हम उसका कलर चेंज कर सकते हैं hue and saturation tool का यूज करते हुए। तो जैसे हम क्रिएट नाउ पर जाएँगे इस पर और एक साइज यहाँ क्रिएट कर लेंगे जिस background पे हमें hue and saturation tool use करना है। तो बारह सौ बारह सौ अस्सी इंटू सात सौ बीस और वाइट background के साथ हमने इसे क्रिएट कर लिया है साइज को। उसके बाद हम इसमें कोई कलर फिल कर देंगे पेन टूल सिलेक्ट करने के बाद। तो पेन टूल सिलेक्ट किया, मान लिया इस कलर को सिलेक्ट किया तो ये कलर फिल हो चुका है। उसके बाद ऊपर जो लिखा हुआ है इमेज, हम यहाँ पर saturation टूल लगाएँगे, इमेज पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एडजस्टमेंट पर जाएँगे और नीचे लिखा हुआ ह्यूज एंड saturation, या फिर कंट्रोल यू के साथ भी हम इसे एक्टिव कर सकते हैं। तो ये इंटरफेस ओपन हो चुका है। अब इसमें दे रखा सबसे ऊपर hue, saturation और लाइटनेस, तो तीनों को मिक्सचर से हम इस background को क्रिएट कर सकते हैं और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। ऊपर दे रखे हैं ऑप्शन मास्टर, रेडियस, ये अलग-अलग, इन्हें भी ऊपर यूज कर सकते हैं। तो चलिए बैलेंस करके देखते हैं कलर कैसे बैलेंस होते हैं। तो इधर राइट में ले जाएँगे इसे हम hue को, और saturation को भी राइट में ले जाएँगे, तो ये डार्क ब्लू लाइट हो रहा है। फिर लाइटनेस पर ले जाएँगे तो इसकी लाइटिंग बढ़ जाएगी। तो कलर बैलेंस कर सकते हैं हम इनमें, जैसे इसे कलर बैलेंस किया, इसे साइड में ले गए, लाइटिंग और बढ़ा दी हमने इसकी, और कस्टम की जगह कुछ और सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ सिलेक्ट कर रहे हैं अलग-अलग स्टाइल, हम ओल्ड स्टाइल ये सब जितने दे रखी स्पिया प्रकार हम Photoshop में hue and saturation tool का यूज करके background क्रिएट कर सकते हैं।